आज हम लोग बनाना सीखें एकदम खुशबूदार चाय मसाले की recipe, जिसे आप चुटकी भर भी अगर चाय में डाल दो ना, इतनी ज़्यादा अच्छी खुशबू आ जाती है हमारे चाय में। और ऐसा चाय masala आपको बाज़ार में भी नहीं मिलेगा, चाहे आप कितने भी पैसे खर्च कर लो। तो चलिए बनाना सीखते हैं ये सिंपल easy लेकिन बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल चाय मसाले की recipe. यहाँ पे आप देख सकते हैं 1/4 कटोरी के जितना मैंने हरी इलायची ली है, थोड़ा सा टुकड़ा मैंने दालचीनी का लिया है, थोड़ा सा लौंग डालेंगे, आप देख सकते हैं 7-8 कलियां होंगी, और साथ ही में आधा छोटा चम्मच के जितना काली मिर्च और एक छोटा चम्मच के जितना सौंफ डाला है। सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। मैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बना रही हूँ, इतना बना रही हूँ कि 10-15 दिन चल जाए। मैं हमेशा फ्रेश बनाती हूँ, ख़त्म होता है फिर फ्रेश बनाती हूँ। और मुझे अपने चाय मसाले में दालचीनी, लौंग और सौंफ का बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट फ्लेवर पसंद नहीं है, इस वजह से आप देख सकते हैं मैंने सारी चीज़ें बहुत बैलेंस्ड वे में डाली हैं। इनको भून लेंगे और थोड़ा सा जब ठंडा हो जाए फिर मिक्सी में डाल लेंगे। भूनना आपको सिर्फ 2 मिनट के लिए है, हल्का सा। और इसमें हम डालेंगे करीबन 4 चम्मच के जितना सौंठ का पाउडर, आराम से मिल जाता है, सूखा हुआ अदरक होता है। इसे डाल के सारी चीज़ों को आपको कोर्सली ग्राइंड कर लेना है, बिल्कुल इस तरीके से। आप घबराइएगा नहीं, अगर इसमें हरी इलायची के छिलके भी आते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसे बस स्टोर करके रख सकते हैं। इतनी ज़्यादा इसमें खुशबू होती है ना, आप जब बनाओगे तो आपका पूरा किचन क्या पूरा कमरा महकेगा, बहुत ज़्यादा। मतलब इतना अच्छा चाय masala आपको बाज़ार में भी नहीं मिलेगा। मेरे बोलने पे एक बार आप इस तरीके से बना के देखेगा, I am sure फिर आप बाज़ार से ख़रीदना बंद कर दोगे। जब भी चाय बनानी हो, यहाँ पे 2 कप चाय मैं बना रही हूँ, आप देख सकते हैं बिल्कुल चुटकी भर मैंने डाला है पानी में। दूध डालें, चीनी डालें, चाय पत्ती डालें, जैसे चाय बनती है। बस इसको अच्छे से उबाल लेना है, पका लेना है और फिर उसके बाद छान के एंजॉय करना है। ये चाय masala यूज़ करके आपकी चाय इतनी फ्लेवरफुल बनेगी ना कि आपको ढाबे में, रेस्टोरेंट में भी ऐसी चाय नहीं मिलती होगी। एक बार इस तरीके से ट्राई कीजिएगा। और जिस तरीके से जितनी क्वांटिटी मैंने बताई है ना, मैंने रफली ही डाला है, कोई फिक्स क्वांटिटी नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं अपने हिसाब से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको किसी पर्टिकुलर मसाले का फ्लेवर ज़्यादा पसंद है आप उसको थोड़ा बढ़ा सकते हैं, बट पर्सनली मुझे लौंग, काली मिर्च और सौंफ और दालचीनी, ये 3-4 चीज़ें अगर ज़्यादा हो जाती हैं तो चाय masala अच्छा नहीं लगता है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही कम क्वांटिटी में मैंने डाला था। और हमेशा कोशिश करें 10-20 दिन का फ्रेश तैयार करें, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो, इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ next time, till then take care, bye bye, enjoy.